Welcome to new life classes. दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है इंडियन पॉलिटी में भारत के महान्यायवादी। भारत के महान्यायवादी Attorney General of india हम पढ़ने वाले हैं। साथ ही साथ इसी में हम पढ़ेंगे नियंत्रक महालेखा परीक्षक CAG के बारे में, ठीक है। तो महान्यायवादी एक ऐसा पद है, सबसे पहली बात तो यह भारत का सबसे बड़ा विधि अधिकारी होता है और जब महाभियोग लगता है राष्ट्रपति पर तो उनकी वकालत भी यही करता है। और आपको यह भी ध्यान होगा, मैंने आपको बताया था कि सभी पदाधिकारियों का वेतन जो है वह संसद निर्धारित करती है, लेकिन सिर्फ दो लोग ऐसे हैं जिनका वेतन राष्ट्रपति निर्धारित करते हैं, उनमें से एक महान्यायवादी भी होता है और दूसरा सॉलिसिटर जनरल होता है। तो सॉलिसिटर जनरल हम बाद में पढ़ेंगे, फिलहाल हम भारत के महान्यायवादी Attorney General के बारे में पढ़ने वाले हैं। तो लास्ट तक वीडियो देखिए, बहुत ही अच्छे अच्छे बातें आपको बताने वाला हूँ जो कि एग्जाम्स में हमेशा पूछे जाते हैं। भारतीय संविधान के तहत भारत के महान्यायवादी यानी कि Attorney General of india का पद का प्रावधान किया गया है। यह एक संवैधानिक पद है। संविधान में ऐसा वर्णित है कि भारत में एक महान्यायवादी का पद होगा जो कि सर्वोच्च विधि अधिकारी होगा, ठीक है। भारत में जो महान्यायवादी है वह भारत में सर्वोच्च विधि अधिकारी होता है, सर्वोच्च कानून अधिकारी होता है। संविधान के अनुच्छेद छिहत्तर एक के अनुसार ऐसा कहा गया है कि जो भी उच्चतम न्यायालय का न्यायाधीश बनने की योग्यता रखता हो उसको राष्ट्रपति महान्यायवादी नियुक्त कर सकता है। यानी कि महान्यायवादी बनने के लिए योग्यता क्या होनी चाहिए? सुप्रीम कोर्ट का न्यायाधीश बनने की योग्यता जो होती है वही योग्यता आपका महान्यायवादी बनने के लिए भी है, ठीक है। तो जो व्यक्ति उच्चतम न्यायालय का न्यायाधीश नियुक्त होने के लिए योग्यता रखता हो उसे राष्ट्रपति, ठीक है, छिहत्तर एक के अनुसार महान्यायवादी नियुक्त कर सकता है। तो उसकी नियुक्ति कौन करता है? महान्यायवादी की नियुक्ति कौन करता है? राष्ट्रपति। शपथ भी वही दिलाते हैं, ठीक है। और आपको यह भी ध्यान रखना है, मैंने आपको पहले भी बताया, इसको जो वेतन दिया जाता है वह भी निर्धारित कौन करता है? राष्ट्रपति करते हैं, ठीक है। अनुच्छेद छिहत्तर दो के अनुसार महान्यायवादी का यह कर्तव्य होगा कि वह भारत सरकार को विधि संबंधित ऐसे विषयों पर सलाह दे और विधि के स्वरूप के ऐसे अन्य कर्तव्यों का पालन करे जो राष्ट्रपति उसको समय-समय पर निर्देश, निर्देशित करे या सौंपे। तो महान्यायवादी जो कि होता है वह भारत का सबसे बड़ा कानून अधिकारी होता है, इसीलिए इसका कर्तव्य होगा कि यह देखे कि भारत में जो काम हो रहे हैं, संसद में जो कानून पारित किए जा रहे हैं या कुछ भी हो रहा है, ठीक है, सर्वोच्च न्यायालय जो है वह कोई फैसला सुना रहा है तो वह संविधान के अनुसार हो रहा है कि नहीं, ठीक है, संवैधानिक रूप से सही है या नहीं।
ठीक है, इसका काम बेसिकली यही होता है, महान्यायवादी का काम बेसिकली यही होता है कि यह ध्यान से देखे कि भारत में सभी काम कानूनी रूप से सही हो रहे हैं या नहीं, ठीक है। संविधान की रक्षा करना ही इसका बेसिकली ड्यूटी होता है, ठीक है, कार्य होता है। यह देखता है कि कानूनी रूप से सभी काम सही हो रहे हैं या नहीं, ठीक है, संविधान के अनुसार सभी काम हो रहे हैं या नहीं, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं हम अनुच्छेद छिहत्तर तीन के अनुसार इसे अपने कर्तव्यों के पालन में भारत के राज्य क्षेत्र में सभी न्यायालयों में सुनवाई का अधिकार होगा, ठीक है। और छिहत्तर चार के अनुसार महान्यायवादी राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत पद धारण करेगा और ऐसा पारिश्रमिक प्राप्त करेगा जो राष्ट्रपति अवधारित करे, ठीक है। तो पारिश्रमिक मतलब वेतन वही प्राप्त करेगा जो राष्ट्रपति इसको निर्धारित किए रहेंगे। और महान्यायवादी जो हैं, इसका पावर्स के बारे में अगर बात करें, इसकी शक्तियों के बारे में अगर बात करें, तो इसकी शक्तियाँ जो होती हैं वह सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश के बराबर ही होती हैं, लेकिन एक तरह से यह सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश से भी ऊंचा हो जाता है, ठीक है। अगर बात करें इसकी शक्तियों की, महाधिव जो महान्यायवादी होता है यह सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश के ही बराबर होता है शक्तियों में, लेकिन एक तरह से उससे बड़ा हो जाता है, क्योंकि यह जो है महान्यायवादी जो होता है वह लोकसभा और राज्यसभा, ठीक है, की जब बैठक होती है तो उसमें भाग भी ले सकता है, ठीक है, और उस बैठक में भाग ले सकता है और उसमें जो है बहस भी कर सकता है, सिर्फ वोट नहीं दे सकता, ठीक है, सिर्फ वोट देने का अधिकार उसको नहीं होता। यह जो है महान्यायवादी जो होता है वह सुप्रीम कोर्ट में भी जा करके, ठीक है, वहाँ के निर्णयों को सुन सकता है, ठीक है, और अगर उसको लगता है कि संवैधानिक रूप से सही नहीं है तो उस पर जो है बहस भी कर सकता है, ठीक है। तो ऐसा जो है सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश नहीं कर सकते। सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश जो होते हैं वह लोकसभा और राज्यसभा की बैठकों में भाग नहीं ले सकते। इस वजह से जो महान्यायवादी है वह सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश से थोड़ा सा शक्तियों के मामले में आगे हो गया है, ठीक है। नहीं तो सभी पावर्स जो हैं सेम हैं, ठीक है, सभी पावर्स जो हैं महान्यायवादी और सुप्रीम कोर्ट के जो चीफ जस्टिस हैं उसके सेम हैं, ठीक है। इसे संसद के दोनों सदन की कार्रवाई में शामिल होने का अधिकार है, सिर्फ मतदान देने का अधिकार नहीं है, क्योंकि मतदान वही लोग देते हैं जो उसके मेंबर्स रहते हैं, ठीक है, जो मेंबर्स ऑफ पार्लियामेंट रहते हैं। संसद के जो दोनों सदन सदन हैं, लोकसभा और राज्यसभा, तो जो लोकसभा के मेंबर हैं वह लोकसभा की बैठकों में भाग लेते हैं और मतदान होता है तो उसमें मतदान करते हैं। उसी तरीके से अगर राज्यसभा के मेंबर हैं तो राज्यसभा की बैठकों में भाग लेते हैं और जब उसमें मतदान होता है तो मतदान करते हैं, ठीक है। इसे एक संसद सदस्य की तरह सभी भत्ते और विशेषाधिकार भी मिलते हैं, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं हम, और देखते हैं क्या इम्पोर्टेंट है, ठीक है। अनुच्छेद एक सौ पैंसठ एक आपको याद रखना है। एक सौ पैंसठ एक के अनुसार प्रत्येक राज्य का राज्यपाल उच्च न्यायालय का न्यायाधीश बनने की योग्यता धारण करने वाले किसी भी व्यक्ति को महाधिवक्ता Advocate general नियुक्त करता है, ठीक है। वह राज्य सरकार को कानूनी विषयों पर परामर्श देता है। राज्य सरकार का प्रथम विधिक सलाहकार होता है, कानूनी सलाहकार होता है। राज्य सरकार को कानूनी सलाह देने का कार्य यही करता है, Advocate general करता है, ठीक है। राज्यपाल के पर्याप्त प्रसाद पर्यंत यह पद पर रहता है, ठीक है। जो सॉलिसिटर जनरल है, ठीक है, सॉलिसिटर जनरल कहें या Advocate general कहें, ठीक है, महाधिवक्ता की भी यहाँ पर बात की गई है, ठीक है। तो इसका जो, इसकी नियुक्ति कौन करता है? राज्यपाल करते हैं। यह राज्य का सबसे बड़ा विधि अधिकारी होता है, ठीक है। महान्यायवादी जो होते हैं वह केंद्र में सबसे बड़े, भारत के सबसे बड़े, ठीक है, भारत के सबसे बड़े न्याय अधिकारी होते हैं, विधि अधिकारी होते हैं। लेकिन अगर बात की जाए महाधिवक्ता की, Advocate general की, या फिर हम बात करें इसी का दूसरा नाम सॉलिसिटर जनरल भी कह सकते हैं, तो सॉलिसिटर जनरल की, तो यह राज्य का सबसे बड़ा कानून अधिकारी होता है और इसका काम होता है राज्य सरकार को कानूनी सलाह देना, ठीक है। जिस तरह से महान्यायवादी जो होता है वह केंद्र सरकार को कानूनी सहायता देता है, ठीक है, उसी तरीके से सॉलिसिटर जनरल राज्य सरकार को कानूनी सहायता देते हैं, ठीक है। एक सौ अड़तालीस एक के अनुसार भारत का एक नियंत्रक महालेखा परीक्षक होगा। अब हम बात करने जा रहे हैं CAG के बारे में, ठीक है। CAG क्या होता है, ठीक है, CAG के बारे में बात करने जा रहे हैं। तो CAG के बारे में बात की गई है एक सौ अड़तालीस एक में। नियंत्रक महालेखा परीक्षक होगा जिसको राष्ट्रपति नियुक्त करेगा और यह अपने पद से केवल उसी रीति और आधारों से हटाया जाएगा जिस तरह से उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश को हटाया जाता है, ठीक है। तो CAG की नियुक्ति कौन करेगा? नियंत्रक महालेखा परीक्षक की नियुक्ति कौन करेगा? राष्ट्रपति। और उनको हटाने की विधि कैसी होगी? जैसे कि मुख्य न्यायाधीश को हटाया जाता है, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया को हटाया जाता है, उसी तरीके से CAG को भी हटाया जा सकता है, ठीक है। नेक्स्ट, संसद के दोनों सदनों द्वारा विशेष बहुमत के साथ उसके दुर्व्यवहार या अयोग्यता के प्रस्ताव पास कर हटाया जा सकता है, जैसा कि मुख्य न्यायाधीश को हटाया जाता है, ठीक है। एक सौ अड़तालीस चार में ऐसा कहा गया है कि नियंत्रक महालेखा परीक्षक अपने पद पर न रह जाने के पश्चात भारत सरकार के या किसी राज्य की सरकार के अधीन किसी और पद का पात्र नहीं होगा, ठीक है।
यह जो है पैंसठ वर्ष तक रह सकता है अपने पद पर या फिर अधिकतम छः वर्ष तक, ठीक है, जो सबसे पहले हो जाए, ठीक है। मान लीजिए कि छः वर्ष का कार्यकाल होता है और उससे पहले ही इसने पैंसठ वर्ष की आयु पूरी कर ली तो यह अपने पद से मुक्त हो जाएगा, ठीक है। और इसकी योग्यता क्या होनी चाहिए, ठीक है, तो यह भारत का नागरिक होना चाहिए सबसे पहली बात तो, पागल या दिवालिया ना हो, और कम से कम जो इसकी आयु है वह पैंसठ वर्ष से कम ही होनी चाहिए, क्योंकि अधिकतम आयु पैंसठ वर्ष अगर पूरी कर लेगा तो यह CAG की नियुक्ति वो उसके लिए मान्य नहीं होगी, ठीक है। राष्ट्रपति नियुक्ति जब करते हैं तो उस समय उसकी आयु पैंसठ वर्ष से कम होनी चाहिए, ठीक है, पैंसठ वर्ष से कम होनी चाहिए। तो इसको लोक सेवा समिति का आँख व कान भी कहा जाता है। तो यह एक बार क्वेश्चन पूछा हुआ था, ठीक है। तो CAG को लोक लेखा समिति का आँख व कान कहा जाता है। एक सौ इक्यावन एक के अनुसार भारत के नियंत्रक महालेखा परीक्षक के संघ के लेखाओं संबंधित प्रतिवेदनों को राष्ट्रपति के सम्मुख प्रस्तुत किया जाएगा, जो संसद के प्रत्येक सदन के समक्ष रखा जाएगा या समक्ष रखवाएगा। कौन रखवाएगा? राष्ट्रपति, ठीक है। अगला बात करते हैं, इंपॉर्टेंट बातें ही हम करने वाले हैं। एक सौ इक्यावन दो के अनुसार नियंत्रक महालेखा परीक्षक के किसी राज्य व लेखाओं संबंधी प्रतिवेदनाओं को उस राज्य के राज्यपाल के समक्ष प्रस्तुत किया जाएगा, जो उनको राज्य के विधानमंडल के समक्ष रखवाएगा, ठीक है। तो केंद्र में केंद्र में राष्ट्रपति और राज्य में राज्यपाल जो है रखवाएगा, ठीक है। कहाँ पर? तो केंद्र में जो है संसद में, ठीक है, लोकसभा या राज्यसभा में। और अगर बात की जाए राज्य में तो राज्यपाल रखवाएगा कहाँ पर? विधानमंडल में, ठीक है, विधानसभा में। उसके बाद doctor B M B R Ambedkar, Bhimrao Ambedkar ने कहा था कि नियंत्रक महालेखा परीक्षक भारतीय संविधान के तहत सबसे महत्वपूर्ण अधिकारी होगा। ऐसा कहा था किसने? भीमराव अंबेडकर ने। संसद द्वारा महालेखा परीक्षक, ठीक है, अधिनियम बना था 1971 को, ठीक है, और इस अधिनियम को 1976 में केंद्र सरकार के लेखा परीक्षा के लेखा को अलग करने हेतु संशोधित किया गया। 1976 में इसमें संशोधन किया गया, ठीक है, बयालीसवां संविधान संशोधन किया गया था 1976 में, और यह 1971 को प्रभावी बनाया गया था, ठीक है। तो इसको आपको ध्यान देना है, ठीक है। तो यह सारी बातें आपको बताई गई Attorney General of India, साथ ही साथ सॉलिसिटर जनरल ऑफ इंडिया जो कि राज्य का सबसे बड़ा कानूनी अधिकारी होता है। उसके बाद आपको CAG के बारे में भी बताया गया, ठीक है। तो सारी बातें आपको बता दी गई, ठीक है, पूरा डिटेल में। तो I hope यहीं से क्वेश्चन सभी बनेंगे, ठीक है। तो अगर आपने इन सारे क्वेश्चंस को तैयार कर लिया अच्छे से, इस वीडियो को अगर आपने समझ लिया है अच्छे से, आपने सारी बातों को समझ लिया है, तो कोई भी क्वेश्चन बनेगा।
महान्यायवादी से, महाधिवक्ता से, ठीक है, तो आप अच्छे से सारे क्वेश्चंस को अटेम्प्ट कर ले जाएंगे, कोई दिक्कत नहीं होगी, ठीक है। तो वीडियो अगर पसंद आया तो लाइक कर दीजिएगा और सभी के साथ शेयर कर दीजिएगा अपने दोस्तों के साथ। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकन को भी क्लिक कर दीजिएगा, जिससे कि आगे आने वाले वीडियो आपको मिल जाए सबसे पहले। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।